विल्कम बैक तो मैं चैनल तो जैसे आप लोगों पता है मैं कल इस पेंटिंग को मैंने स्टार्ट किया था और फिकल लाइब आके मैंने थोड़ा बहुत इसमें कलर भी कर आता तो काम करते हैं इस वाले काम को आज कंप्लेट करते हैं क्योंकि आज संड़े और मेरे पास एक तो नहीं पास चोटी असले मिरे को डिटेल गरने में बहुत प्रॉल्म होने वाली है इस पेंटिंग इंदर में इक बार फिल अनला यह करें यह हैं बंड अमबर वर्मिलियन हीउ यह यलो ऑकर वाइट थोड़ा सा ब्लाक ठीक है यहां पर देखो मैंने बैक्ड्राउं colors क्या होते मैं आगे आने वाली वाडियों में जरूर बताऊंगा लेकिन हाँ उससे क्या होता है जो focus है वह आपकी जो main figure है उस पर पढ़ता है पूरा का पूरा तो अभी आप अगर आप जो देख रहे हो ना यह मैं भी फिलप कर रहा हूं कोई जो डीटेल नहीं है इसके अंदर स्रीफ जो टोन्स है बस में वह पर रखने की कोशिश कर रहा हूं एज टिस जो मैं बना रहा हूं ठेक है और मर्जिंग के चकर में बहुत जादा नहीं पढ़ना है स्रीफ अब हला कि मैं थोड़ा सा पढ़ गया था ठीक है वह क्या ना मेरी अक्रिलिक की आज़त है तो ओइल में एक दम से इंप्लिमेंट करते-करते वह एक हैबिट बन जाती ना एक्रिलिक करते-करते इसलिए वह थोड़ा सा होता ही है ठीक है तो बस यह है आम मैं ज्यादा काम सब्सक्राइब करते हैं तो यह सारी चीज़ा बहुत ध्यान में रखनी चीए हमें इसी के अंदर आते हैं क्रोमा हूँ चैक है सारी चीज़ा यहां पर बहुत जाला इंपोर्टेंस रखती है ठीक है अगर हम इस काम का इस काम को ऐसे देखें तो यह जो मैंने पीछे ग्रे डाले ना इसको क्या है इस कलर को यह बांस कर रहा है आगे के तरफ ठीक है तो कहीना कि जो एक 3D वाले एफेक्ट है वह इससे क्रेट होता है कितना काम कर लिया है और इसके बाद अभी आप यह जो पेंटिंग देख र इसको बनाया है रुको मैं इस पिंट को दिखाता हूं अच्छे सापको दाड़ी है ना यह वाला पोशन मैं आज तिखाया अपनी क्लास के अंदर और यह प्रिंटिंग जो हमारी कुछ ऐसी से लग रही है कुछ चीजे मैं आपको बताना चाहता हूं एक तो यह बातें कभ और अच्छा कर चुका होता ठीक है फर्स्ट तो यह है कि अंदर और आप डारिक्ट लिंस्ट ओल लेते हो ठीक है ओल क dużo लियर है नवा काफी समय तक जिली रहती है ठीक है जो oil आता है जो hardware की shop पे मिलता है मैं उस oil को लेता था और उससे painting बनाता था तो जो quality है paintings की कही ना कहीं वो खराब हुजाती थी ठीक है तो यह मत करना आप turpentine oil लो और linsed oil लो दोनों को same quantity में मिलाओ और painting करते time जब आप oil mix करते हो अपने color के अंदर उसको use करो ठीक है दूसरी बात यह के direct white यूज मत करो एक दम से painting में बहुत बार बता चुका हूँ फिर बता रहूं और बताता रहूंगा क्योंकि जो नए लोग आते हैं उन लोह को पता लगना जरूरी है ठीक है direct white मतलो जब vermilion hue ochre white ठीक है यह तीन चार color जो है use करें हैं और कभी भी एकदम direct white मैंने use नहीं किया है दाड़ी को छोड़ के दाड़ी में मैंने फिर भी एक बार direct white लगाया था बाकी एकदम direct white नहीं लेना है धीरे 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 process में काम करते ही अच्छा होता है देखो एकदम से आप सो जानक ना मेरे भाई और डरने घपनाने लिए बात नहीं है एक दिन का सफर नहीं है सफर बहुत लंबा है लेकिन हाँ अगर आप चलते रहोगे तो सफर कब गुजर जाएगा नहीं पता लगेगा तो ठीक है आज के लिए पर जतना ही मिलते हैं नेक्ट वीडियो मैं थैंक ताले दिया झाले आपा कि लिग टके के लिए याँ